साइरस मिस्त्री के असमय निधन के बाद से ही एक बात काफ़ी चर्चा में है कि आखिर रतन टाटा और साइरस मिस्त्री के बीच ऐसा क्या हुआ था जो उन्हें टाटा सन्स के चेयरमैन पद से अचानक हटा दिया गया। इस वीडियो में हम इसी की चर्चा करने जा रहे हैं। आप जानते ही हैं कि साल 2012 में साइरस को रतन टाटा की जगह पर टाटा सन्स का चेयरमैन बनाया गया था। साथ ही उन्हें टाटा ग्रुप की बड़ी कंपनियों जैसे Tata steel, Tata consultancy services, Tata Motors, Indian hotels और टाटा केमिकल्स का भी सीईओ बनाया गया। आगे चलकर टाटा ग्रुप के कामकाज में बदलाव को लेकर टाटा ट्रस्ट से उनके मतभेद बढ़ने लगे। चार साल बाद ही टाटा सन्स के बोर्ड ने वोटिंग के ज़रिए साइरस मिस्त्री को पद से हटा दिया। कहा जाता है कि टाटा ग्रुप की वैल्यू 2016 में घटकर 103 अरब डॉलर पर आ गई थी। साइरस मिस्त्री नैनो कार को बनाने में बढ़ते घाटे के कारण उसे बंद करना चाहते थे। अब कहा यह जाता है कि रतन टाटा से उनके मतभेद नैनो वाले मामले पर ही शुरू हुए और जो आगे जाकर काफ़ी बिगड़ गए। साइरस मिस्त्री मशहूर बिजनेसमैन शापूरजी पालोनजी के बेटे थे। साइरस मिस्त्री की टाटा सन्स से विदाई काफ़ी ज़्यादा विवादों में रही। जितनी धूमधाम से साइरस मिस्त्री को लाया गया, उतने ही सनसनीखेज तरीके से चार साल बाद ही उन्हें विदा कर दिया गया। इसके बाद लंबी मुकदमेबाजी हुई। सुप्रीम कोर्ट ने रतन टाटा के फैसले को सही ठहराया। कोर्ट ने पालोनजी ग्रुप के सभी आरोपों को खारिज कर दिया। साथ ही कोर्ट ने एक बड़ी टिप्पणी भी की थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि साइरस मिस्त्री को चेयरमैन बनाना रतन टाटा की सबसे बड़ी गलती थी। आइए अब जानते हैं कि रतन टाटा द्वारा साइरस मिस्त्री को टाटा सन्स के चेयरमैन पद से हटाने के पीछे कौन-कौन से कारण थे। टाटा सन्स से साइरस मिस्त्री की विदाई में टाटा ट्रस्ट का बड़ा हाथ था। टाटा ट्रस्ट के पास टाटा सन्स में छियासठ फ़ीसदी की हिस्सेदारी थी। टाटा ट्रस्ट पर रतन टाटा का कंट्रोल था। साल 2012 में साइरस को रतन टाटा की जगह पर टाटा सन्स का चेयरमैन बनाया गया। साथ ही उन्हें टाटा ग्रुप की बड़ी कंपनियों जैसे Tata steel, Tata consultancy services, Tata Motors, Indian hotels और टाटा केमिकल्स का सीईओ भी बना दिया गया था। आगे चलकर टाटा ग्रुप के कामकाज में बदलाव को लेकर रतन टाटा के साथ उनके मतभेद बढ़ने लगे। इसके बाद 24 अक्टूबर 2016 को टाटा सन्स के बोर्ड ने वोटिंग के ज़रिए साइरस मिस्त्री को चेयरमैन पद से हटा दिया। साइरस के टाटा सन्स का चेयरमैन बनने के कुछ समय बाद मिसमैनेजमेंट दिखने लगा था और माइनॉरिटी शेयरधारकों के अधिकारों को दबाने के आरोप लगने लगे थे। खुद साइरस ने कई सवाल उठाए थे। साल 2015 में टाटा ग्रुप की वैल्यू 108 अरब डॉलर थी, जो 2016 में 103 अरब डॉलर पर आ गई। इस दौरान इस ग्रुप पर कर्ज भी बढ़ गया। टाटा ग्रुप के कारोबार में आई नरमी ने इन मतभेदों को और भी बढ़ा दिया।
साइरस मिस्त्री नैनो कार को बनाने में बढ़ते घाटे के कारण उसे बंद कर देना चाहते थे। चेयरमैन पद से हटाए जाने पर बोर्ड को भेजी चिट्ठी में भी मिस्त्री ने इसका उल्लेख किया था। नैनो को रतन टाटा ने कई सालों के इंतज़ार के बाद लॉन्च किया था। ये प्रोजेक्ट उनके दिल के काफ़ी करीब था, लेकिन नैनो कार भारतीय बाजार में कामयाब नहीं हो पाई। साइरस मिस्त्री के कई फैसलों का विरोध होता रहा। साइरस मिस्त्री ने टाटा ग्रुप की hospitality company Indian Hotels Company Limited के तहत चल रहे होटलों में हिस्सेदारी कम की और कुछ को बेच भी दिया। कहा जाता है कि इससे टाटा ग्रुप में काफ़ी नाराज़गी थी। टाटा ग्रुप और जापान की कंपनी एनटीटी डोकोमो के साथ एक न्यायिक विवाद में भी साइरस मिस्त्री को काफ़ी विरोध झेलना पड़ा था। साइरस ने टाटा की कई कंपनियों में लीडरशिप लेवल पर बहुत सारे बदलाव किए थे। उन्होंने ग्रुप की कुछ कंपनियों के बिजनेस को ज़्यादा फोकस बनाने की कोशिशें की, जैसे टाटा केमिकल्स के कंज्यूमर फूड्स कंपनी बनने और टाटा स्टील को मटेरियल्स के बजाय विशुद्ध रूप से स्टील कंपनी बनाने पर उन्होंने जोर दिया था। लेकिन बढ़ते मतभेदों के बीच 2016 में साइरस को टाटा सन्स के चेयरमैन पद से हटा दिया गया। साइरस मिस्त्री को क्यों हटाया गया, इसको लेकर मीडिया में कई तरह के कयास लगाए गए, लेकिन पूरा सच कभी सामने नहीं आया। जितना सामने आया वो बस यही था कि टाटा सन्स का चेयरमैन बनने के बाद साइरस मिस्त्री ने रतन टाटा को भी अनदेखा करना शुरू कर दिया था और वो मनमानी पर उतर आए थे। उनके लिए गए फैसले कितने सही थे या गलत, इससे ज़्यादा बड़ी बात यह है कि उनके लिए गए फैसलों से कंपनी की वैल्यू नीचे जा रही थी और इस बात से कंपनी के पुराने लोग काफ़ी नाराज़ थे और इसीलिए बाद में उन्हें अचानक हटा दिया गया। कहा जाता है कि साइरस मिस्त्री को जिस तरह से हटाया गया उस बात को लेकर वो काफ़ी नाराज़ थे और उनको ये लगा था कि उन्हें इस तरह से हटाया नहीं जाना चाहिए था और इसीलिए वो इस पूरे मामले को लेकर अदालत में गए थे। खैर, अदालत में भी उन्हें हार का मुंह देखना पड़ा। अब कहा यही जा रहा है कि अगर उनके लिए गए फैसलों पर अलग तरह से ध्यान दिया जाता तो शायद वो कंपनी के पक्ष में भी हो सकते थे, लेकिन वहाँ बैठे लोगों को ये मंजूर नहीं था कि कोई ऐसा शख्स आए जो रतन टाटा की ही अनदेखी करने लगे और शायद यही वो कारण बना जो एक दिन अचानक साइरस मिस्त्री को टाटा सन्स के चेयरमैन पद से हटा दिया गया।